इस वीडियो में आपको कहानी सुनाएंगे Waheeda Rehman की। Waheeda Rehman आज छियासी साल की हो चुकी हैं, लेकिन उम्र के इस पड़ाव में भी वो अपना सालों पुराना फोटोग्राफी का शौक पूरा कर रही हैं। इसके अलावा वो स्कूबा डाइविंग तक करना चाहती हैं। पद्मश्री, पद्म भूषण और दादा साहब फाल्के जैसे बड़े सम्मान हासिल कर चुकी Waheeda Rehman महज सत्रह साल की उम्र से हिंदी सिनेमा का हिस्सा हैं। कभी डॉक्टर बनने का सपना देखने वाली Waheeda Rehman एक मजबूरी के चलते फिल्मों में आ गईं और सीआईडी, प्यासा, कागज के फूल, नील कमल और चौदहवीं का चांद जैसी कई सुपरहिट फिल्मों का हिस्सा बन गईं। सबसे खास बात यह है कि उन्होंने इन सभी फिल्मों में अपनी शर्तों पर काम किया। Bollywood की बोलती खबरों से लेकर पुराने सितारों के राज खोलती कहानियों तक, बात दुनिया के रहस्यों की हो या हैरान करने वाली घटनाओं की, YouTube का सबसे रंग बिरंगा कंटेंट मेरे साथ सिर्फ Ujjawal Trivedi टॉक्स पर। एक जमाना था जब गुरुदत्त और राज खोसला जैसे बेहतरीन फिल्ममेकर के साथ काम करने के लिए लोग किसी भी हद तक जाने को तैयार हो जाते थे। उसी वक्त सत्रह साल की वहीदा ने उनसे अपनी तीन शर्तें मनवाईं। पहली शर्त कि वो कभी पर्दे पर रिवीलिंग या छोटे कपड़े नहीं पहनेंगी, और दूसरी ये कि वो अपना नाम नहीं बदलेंगी, और तीसरी ये कि उनकी मां हमेशा उनके सेट पर उनके साथ रहेंगी। उनका हुनर इस कदर था कि उनकी सभी शर्तें भी आसानी से मान ली जाती थीं। तीन फरवरी 1938 के दिन Waheeda Rehman का जन्म चेंगलपट्टू, तमिलनाडु में जिला कमिश्नर अब्दुल रहमान और मुमताज बेगम के घर हुआ। वो चार बहनों में सबसे छोटी थीं। Waheeda Rehman को बचपन से ही भरतनाट्यम सीखने में बेहद दिलचस्पी थी। वहीदा ने जिद की तो उनकी मां उन्हें चेन्नई ले गईं। चेन्नई में जब वो एक गुरुजी के पास पहुंची तो मुस्लिम होने पर गुरुजी ने उन्हें सिखाने से इनकार कर दिया। जब वहीदा जिद पर अड़ी रहीं तो गुरुजी ने उनसे अपनी कुंडली लाने को कहा। मुस्लिम होने की वजह से वहीदा के पास उनकी कुंडली नहीं थी। ऐसे में गुरुजी ने खुद उनकी कुंडली बनाई। जैसे ही गुरुजी ने उनकी कुंडली देखी तो वो हैरान रह गए। उन्होंने कहा था, तुम मेरी आखिरी और सबसे बेहतरीन शिष्या बनोगी। कुछ समय बाद वहीदा के पिता का ट्रांसफर विशाखापट्टनम हो गया तो उन्होंने वहीं के सेंट जोसेफ कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ाई पूरी की। स्कूल के दिनों में वहीदा ने ठान लिया था कि वो डॉक्टर बनेंगी और इसके लिए वो जमकर पढ़ाई भी किया करती थीं। लेकिन कुछ ही समय बाद उनका सपना टूट गया। वो महज तेरह साल की रही होंगी जब अचानक उनके पिता की मौत हो गई और उनकी मां भी अक्सर बीमार रहने लगी। पिता की मौत के बाद घर की आर्थिक स्थिति बिगड़ने लगी। ऐसे में उन्होंने अपने भरतनाट्यम के हुनर का इस्तेमाल करके रीजनल सिनेमा में छोटे मोटे रोल करने शुरू कर दिए।
कुछ पहचान वालों की मदद से उन्हें 1955 में आई तेलुगु फ़िल्म रोजुलू मराई के एक गाने में एक छोटा सा रोल मिल गया, जिसके बाद वो कुछ तेलुगु फ़िल्मों में दिखने लगी। वहीदा की पहली फ़िल्म रोजुलू मराई का प्रीमियर हैदराबाद में हुआ था, जहाँ हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री के नामी फ़िल्म मेकर गुरुदत्त भी मौजूद थे। प्रीमियर में गुरुदत्त ने जैसे ही वहीदा का अभिनय देखा तो वो बेहद इंप्रेस हुए। मुलाकात के दौरान उन्होंने वहीदा को मुंबई आने का ऑफ़र दे दिया। मुंबई पहुँचते ही उन्हें गुरुदत्त के असिस्टेंट रहे राज खोसला की फ़िल्म सीआईडी में देवानंद के साथ लीड रोल दे दिया गया। Waheeda Rehman बचपन से ही देवानंद की फ़ैन रही थीं। हिंदी सिनेमा के शुरुआती दशकों में ज़्यादातर कलाकारों के नाम फ़िल्मों में आने से पहले बदल दिए जाते थे। ठीक वैसे ही जैसे यूसुफ खान दिलीप कुमार बने और महजबी बनी मीना कुमारी। गुरुदत्त और राज खोसला भी यही चाहते थे कि Waheeda Rehman का भी नाम फ़िल्मों के लिए बदल दिया जाए। एक मीटिंग के दौरान गुरुदत्त और राज खोसला ने Waheeda Rehman से कहा, वहीदा नाम सेक्सी नहीं है, अगर आपको फ़िल्म में काम करना है तो नाम बदलना पड़ेगा। जवाब में Waheeda Rehman ने कहा यह नाम मुझे मेरे माता पिता ने दिया है और मैं इसी के साथ पहचान बनाऊँगी। अपने मनमुटाव के बाद राज खोसला और गुरुदत्त वहीदा का नाम न बदलने की शर्त पर राज़ी हो गए। लेकिन इसके बाद उन्होंने एक और शर्त सबके सामने रख दी। वो शर्त थी कि शूटिंग के दौरान मेरी माँ सेट पर आएँगी। राज खोसला को इससे कोई ऐतराज नहीं था तो वो झट से तैयार हो गए। लेकिन फिर Waheeda Rehman ने तीसरी शर्त भी सामने रख दी। उन्होंने कहा कि मैं फ़िल्मों में अपनी कॉस्ट्यूम खुद फाइनल करूँगी और किसी के भी कहने पर छोटे कपड़े या बिकनी नहीं पहनूँगी। Waheeda Rehman की एक के बाद एक शर्त सुनते हुए राज खोसला चढ़ गए। उन्होंने गुरुदत्त से कहा, तुमने इस लड़की को साइन किया है या इस लड़की ने तुम्हें? आखिरकार बात बन गई और Waheeda Rehman को फ़िल्म सीआईडी में कास्ट कर लिया गया। Waheeda Rehman उस समय न्यूकमर थीं, जबकि देवानंद एक स्टार माने जाते थे। सेट पर पहले दिन जब Waheeda Rehman ने देवानंद को आते देखा तो पास जाकर बड़े अदब से कहा, गुड मॉर्निंग मिस्टर आनंद। ये सुनते ही देवानंद ने उन्हें टोकते हुए कहा, मिस्टर आनंद कौन है? मुझे सिर्फ़ देव कहो। फॉर्मल होने की ज़रूरत नहीं है, इससे हमारी केमिस्ट्री में फ़र्क पड़ेगा। वहीदा का मानना था कि उनका शरीर रिवीलिंग कपड़ों के लिए मुनासिब नहीं है तो फ़िल्में तो दूर की बात वहीदा ने कभी असल ज़िंदगी में भी स्लीवलेस कपड़े पहने ही नहीं। वहीदा का चाम और हुनर ऐसा था कि फ़िल्म मेकर्स उनकी इस शर्त से राज़ी हो जाया करते थे। वहीदा अपनी सादगी के लिए जानी गईं, जबकि उस जमाने में एक्ट्रेसेस मॉडर्न नज़र आने की कोशिश में रहती थीं। Waheeda Rehman को हिंदी फ़िल्मों से जोड़ने का क्रेडिट गुरुदत्त को दिया जाता है, वहीं वहीदा भी उन्हें अपना मेंटोर मानती थीं। फ़िल्म सीआईडी के सेट पर ही Waheeda Rehman और गुरुदत्त एक दूसरे के नज़दीक आ गए थे, जबकि गुरुदत्त पहले से ही शादीशुदा थे।
पहली ही फ़िल्म सीआईडी से Waheeda Rehman ने देश भर में अपनी पहचान बना ली, जिसके बाद गुरुदत्त ने उन्हें फ़िल्म प्यासा में कास्ट किया। इस फ़िल्म में वहीदा के हीरो दिलीप कुमार होने वाले थे, लेकिन गुरुदत्त वहीदा की सादगी के इस कदर दीवाने थे कि उन्होंने दिलीप कुमार की जगह खुद को ही हीरो बना लिया। Waheeda Rehman पर फिल्माए जाने वाले सीन खुद गुरुदत्त लिखा करते थे। फ़िल्म प्यासा में Waheeda Rehman ने एक प्रोस्टिट्यूट की भूमिका निभाकर अपने हुनर से खुद को टॉप की एक्ट्रेस के बीच स्थापित भी कर लिया। प्यासा के बाद वहीदा गुरुदत्त के साथ ट्वेल्व ओ क्लॉक, कागज़ के फूल और चौदहवीं का चाँद जैसी कई सुपरहिट फ़िल्मों में दिखाई दी। वहीदा से शादी करने के लिए गुरुदत्त अपना धर्म तक बदलने को तैयार थे, लेकिन जब दोनों की नजदीकियों की खबर गुरुदत्त की पत्नी गीता तक पहुँची तो उन्होंने बच्चों के साथ उनका घर छोड़ दिया। शादी टूटने के डर से उन्नीस में गुरुदत्त ने वहीदा से मिलना जुलना भी पूरी तरह बंद कर दिया। वहीदा को गुरुदत्त के पास जाने की इजाज़त भी नहीं होती थी। हालाँकि इस कुर्बानी के बावजूद भी गुरुदत्त का परिवार उनके पास नहीं लौटा। परिवार से अलग होने के बाद वो शराबी बन गए और अकेले रहते हुए 1964 में शराब की ओवरडोज से उनका निधन हो गया। गुरुदत्त की टीम से अलग होने के बाद वहीदा ने सत्यजीत रे की फ़िल्म अभिजान में काम किया और बैक टू बैक कोहरा और 20 साल बाद जैसी कई सुपरहिट फ़िल्में दी। 1960 का दशक वहीदा के करियर का पीक था। वहीदा हिट पर हिट देने वाली सबसे बेहतरीन एक्ट्रेस बन चुकी थीं। वो सबसे ज़्यादा फ़ीस लेने वाली टॉप एक्ट्रेसेस में से एक बन गईं। Waheeda Rehman की पॉपुलैरिटी देखते हुए उन्हें 1965 की फ़िल्म गाइड में कास्ट किया गया था। उनका किरदार एक रोजी नाम की क्रिश्चियन लड़की का किरदार था, लेकिन जब डायरेक्टर विजय आनंद, जो कि देवानंद के भाई थे, उनको पता चला कि वहीदा को अंग्रेज़ी नहीं आती तो उन्होंने उन्हें फ़िल्म से निकाल दिया। वहीदा को फ़िल्म से निकाले जाने के बाद फ़िल्म के लीड हीरो देवानंद जिद पर अड़ गए कि वो तभी फ़िल्म में काम करेंगे जब Waheeda Rehman रोजी का रोल प्ले करेंगी। आखिरकार देवानंद जैसे स्टार की जिद के आगे उनके भाई को झुकना पड़ा और फ़िल्म गाइड में वहीदा को लीड रोल दिया गया। इस फ़िल्म के लिए वहीदा को उनके करियर का पहला Filmfare best actress award भी मिला था। 1964 की फ़िल्म शगुन की शूटिंग के दौरान Waheeda Rehman की शशि रेखी से पहली मुलाकात हुई। शशि रेखी एक एक्टर थे जिन्हें कमलजीत नाम से पहचाना जाता था। चंद सालों तक रिलेशनशिप में रहने के बाद दोनों ने 1974 में शादी कर ली। इस शादी से कपल के दो बच्चे सोहेल रेखी और काशवी रेखी हैं। Waheeda Rehman के दोनों बच्चे जाने माने राइटर हैं। शादी के ठीक बाद Waheeda Rehman ने फ़िल्मों में काम करना लगभग बंद कर दिया। कुछ समय बाद जब उन्होंने फ़िल्मों में वापसी करनी चाहिए तो उन्हें साइड रोल दिए जाने लगे। फ़िल्म कभी कभी लम्हे, चांदनी और नमकीन के लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फ़िल्म फेयर नॉमिनेशन भी मिला था।
साल उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई अनिल कपूर और श्रीदेवी की फिल्म लम्हे में दाईजान का रोल प्ले करने के बाद Waheeda Rehman ने फिल्मों से रिटायरमेंट ले लिया। उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फिल्म लम्हे के सालों बाद Waheeda Rehman ने करण जौहर की फिल्म कभी खुशी कभी गम साइन की थी। इस फिल्म में Waheeda Rehman अमिताभ बच्चन की मां का रोल प्ले करने वाली थीं। उन पर फिल्म के कई सीन भी फिल्माए गए थे, लेकिन फिर नवंबर 2000 में उनकी पति की मौत हुई और इसके बाद उन्होंने फिल्म करने का इरादा छोड़ दिया। वहीदा के बाद ये रोल अचला सचदेव को दिया गया। कुछ सालों बाद Waheeda Rehman ने 2002 में आई फिल्म ओम जय जगदीश से अपना एक्टिंग कमबैक किया था। इसके बाद वो रंग दे बसंती और दिल्ली सिक्स जैसी फिल्मों में भी नजर आईं। उनकी आखिरी रिलीज हुई फिल्म 2021 की स्केटर गर्ल है। Waheeda Rehman को हमेशा से ही फोटोग्राफी का शौक है। शौक पूरा करने के लिए वहीदा अपनी फिल्मों के सेट पर भी कैमरा साथ लेकर जाती थीं, लेकिन कभी प्रोफेशनली वो फोटोग्राफी पर ध्यान नहीं दे पाईं। लेकिन अब फिल्मों से दूरी बनाने के बाद Waheeda Rehman अपना यही शौक पूरा कर रही हैं। 80 साल की उम्र में Waheeda Rehman ने वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी शुरू की है और वो अक्सर समय निकालकर जंगलों में समय बिताती हैं। वाकई छियासी साल की उम्र में भी Waheeda Rehman बहुत से लोगों के लिए एक मिसाल की तरह हैं कैसे हमें अपने सपनों को हमेशा पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।